राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग का मॉडल ऑलमोस्ट फाइनल। तो शासन स्तर पर गठित की गई कमेटी ने सौंपी अपनी डिटेल रिपोर्ट। नया आयोग ही कराएगा शिक्षकों की भर्ती। उत्तर प्रदेश राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग का प्रारूप तैयार हो चुका है। बारह सदस्यीय कमेटी ने शिक्षक भर्ती का प्रारूप बनाकर शासन को सौंप दिया है। तैयार प्रारूप की पाप आई अशुद्धियाँ दूर करने का काम चल रहा है। वह प्रक्रिया जल्द ही पूरी हो जाएगी। इसके बाद मुख्यमंत्री के सामने इसे प्रस्तुत किया जाएगा और उनकी सहमति के बाद इसे कैबिनेट में पास किया जाएगा। आशा है कि अगले एक दो महीने में अस्तित्व में जो नया आयोग है वो आ जाएगा और लंबित शिक्षक भर्ती शुरू हो जाएगी। इसका मुख्यालय प्रयागराज में बनाया जाएगा। अभी तक जो क्या था कि अलग अलग थे बोर्ड। अभी तक बेसिक से लेकर उच्च शिक्षण संस्थाएं तक में शिक्षक भर्ती की व्यवस्था विकेंद्रित थी। नियम अलग अलग थे और गड़बड़ियां खूब होती थी। शिक्षक भर्ती के लिए एक केंद्रीकृत व्यवस्था के तहत 2019 में राज्य शिक्षा सेवा चयन अधिनियम बनाया गया। इसके अंतर्गत बेसिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षण संस्थाएं, संस्कृत के माध्यमिक और महाविद्यालयों, मदरसा, अल्पसंख्यक महाविद्यालयों और प्राविधिक कॉलेजों में शिक्षक की भर्ती होगी। बेसिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा में तो प्रदेश सरकार से गठित आयोग और बोर्ड शिक्षक चयन करते थे, लेकिन संस्कृत मदरसा और अल्पसंख्यक विद्यालयों में वहाँ का प्रबंधन नियुक्ति करता था। इनकी ज़्यादा शिकायतें आती थीं, इसलिए अब जो भी संस्थान प्रदेश सरकार से अनुदान ले रहा है उसमें शिक्षक का चयन नए आयोग से ही होगा। तो इसका सार यह निकला कि जो हमारा नया आयोग है ऑलमोस्ट इसका जो मॉडल है फाइनल हो चुका है और सरकार इस पर मोहर लगाने वाली है। तो जो सभी भर्तियां थीं, जो बेसिक है और उच्च शिक्षा है, माध्यमिक शिक्षा है, तो जो बेसिक है, माध्यमिक और उच्च शिक्षण संस्थाएं, संस्कृत के माध्यमिक और महाविद्यालय, मदरसा, अल्पसंख्यक महाविद्यालय और प्रवर्धित कॉलेजों की शिक्षक भर्ती, सभी शिक्षकों की भर्ती यही आयोग करवाएगा। जो गड़बड़ियां अभी तक होती थीं वो गड़बड़ियां अब नहीं होंगी। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सुनवाई पर पीड़ित अभ्यर्थियों की नज़र। तो बेसिक शिक्षा की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती विभागीय अधिकारियों के गले की फांस बन चुकी है। अधिकारियों पर ओवरलैपिंग कर करीब उन्नीस हज़ार सीटों का आरक्षण में गड़बड़ी करने का आरोप है। अभ्यर्थियों की याचिका पर हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने एक जून 2020 को चयन सूची को तीन माह में संशोधित करने का आदेश तेरह मार्च 2023 को दिया था। याची अभ्यर्थी सरकार की पहल की प्रतीक्षा किए बिना ही डबल बेंच में पहुंच गए। कोर्ट प्रकरण पर सुनवाई कर रही थी और उनतीस मई को सुनवाई हुई थी। अभ्यर्थियों के विभागीय अधिकारियों की नज़र सुनवाई के निर्णय पर ही है। पीड़ित अभ्यर्थियों की लड़ाई लड़ रहे पिछड़ा दलित संयुक्त मोर्चा के प्रदेश मीडिया प्रभारी राजेश चौधरी का आरोप है कि सत्ताईस की जगह 3.8 परसेंट आरक्षण पिछड़ा वर्ग को दिया गया है। एससी और एसटी श्रेणी में भी कम लाभ दिया है। कोर्ट सरकार से पूछ चुकी है कि भर्ती की बेसिक शिक्षा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी व आरक्षण नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार कितने आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों की ओवरलैपिंग हुई है और कितने की नहीं कराई गई। लखनऊ हाई कोर्ट की सिंगल बेंच के तेरह मार्च के आदेश के क्रम में क्या कार्रवाई की गई और सरकार का अगला कदम क्या होगा। तो इस प्रकार से जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की सुनवाई है उनतीस मई को हो चुकी है।